Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिव मिश्रा और आज हम देखेंगे लॉकडाउन पर निबंध। जी हां, ये Board Exam के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्लास टेंथ और ट्वेल्थ जो कि हिंदी का है अब आपका। तो लॉकडाउन पर निबंध अगर पूछ लिया जाएगा तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। रही बात इसकी Pdf की, सर इसका अगर Pdf मिल जाए तो और बेटर रहेगा। तो इसका Pdf हम अपने Telegram channel SKM study, Telegram channel SKM study पर इसको सेंड कर दिए हैं, जाके वहाँ से इसका Pdf आप डाउनलोड कर सकते हैं पूरा पूरा लॉकडाउन पे निबंध का, ठीक है ना। तो जाके वहाँ से आप डाउनलोड इसको कर लीजिए लॉकडाउन पर निबंध। तो इसका हम लोग देखने से पहले लॉकडाउन पर निबंध आपको चार टॉपिक पर सबसे ज़्यादा ध्यान देना है। सबसे पहले आपको निबंध लिखने से पहले प्रस्तावना आपको लिखना होता है, किसी चीज़ की क्या देना है प्रस्तावना वो है क्या। उसके बाद लॉकडाउन का लाभ लिखेंगे, फिर उस पर हानि, फिर उसको संहार, यानी कि उपसंहार मतलब कि उसको कैसे ख़त्म किया जाएगा, क्या-क्या नियम निर्देशों का आपको पालन करना रहेगा। तो इन सब चीज़ों की बातों को आपको खास ध्यान देना है, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे प्रस्तावना, इसकी प्रस्तावना देखेंगे। तो प्रस्तावना में प्यारे बच्चों ये हमारा लॉकडाउन क्या है, सबसे पहले इसके बारे में देखेंगे। लॉकडाउन यह मानव जाति के इतिहास में पहली बार है। क्या लॉकडाउन आपने इसके पहले कभी सुना था? सन 2020 के पहले आप कभी सुने थे क्या? मार्च में, क्योंकि सन 2020 के मार्च में ही तो लॉकडाउन लगा था, क्या इसके पहले आप सुने थे? बिल्कुल भी नहीं सुनी थी। तो ये जो मानव जात का इतिहास है इसमें सबसे पहली बार था। क्या था? यह लॉकडाउन शब्द, यानी कि लॉकडाउन लगा था, जहां पूरे देश में धारा 144 के तहत सबको घरों में रहने की सलाह दी गई थी या दी गई है। अब भी तो लॉकडाउन लगा, लेकिन हालांकि अब लॉकडाउन को खोल के वीकेंड लॉकडाउन लगा दिया गया है। तो धारा 144 होती क्या, जिसमें जिसमें आप इकट्ठा नहीं हो सकते, कहीं पर आप भीड़ नहीं लगा सकते, कहीं पर शादी समारोह में आप शामिल नहीं हो सकते, हो सकते हैं तो उसका कहीं ना कहीं आपको जाके वहां से अप्रूव कराना होगा, अप्रूवल लेना होगा, तभी वहां पे आप शामिल हो सकते हैं। तो ये होती है धारा 144। तो जहां पर पूरे देश में क्या लागू थी, धारा 144 के तहत सबको घरों में रहने की क्या दी गई थी, सलाह दी गई थी। यह इसलिए किया गया किया गया क्योंकि यह एक ऐसी जानलेवा वायरस ने हमला किया था कि पूरी दुनिया में लाखों लोगों की जान चली गई थी। आखिरकार यह क्यों किया गया? क्योंकि एक ऐसी जानलेवा वायरस ने हमला किया। अब वो कौन सी जानलेवा वायरस थी? corona virus. कौन थी? corona virus थी।
जिसमें दुनिया में लाखों लोगों की जान भी चली गई है और अब भी संक्रमण का खतरा बढ़ रहा है। अगर आप लॉकडाउन तोड़ेंगे तो जाहिर से भी संक्रमण का खतरा बढ़ता चला जा रहा है। फर्स्ट आया, सेकंड आया, सेकंड में और ज़्यादा लोगों की मृत्यु हुई, अब थर्ड आने की कगार पर है। देखो थर्ड भी आ सकती है corona virus. कुरैन हो गया है यहाँ पे कोरोना, कोरोना corona virus से बचने के लिए सिर्फ एक ही क्या उपाय था, वो लॉकडाउन था। अगर लॉकडाउन ना लगाया जाए तो corona virus से कोई बचे ना पाता। एक इंसान से दूसरे इंसान तक corona virus तेजी से फैलता है और जो है corona virus है यह एक इंसान से दूसरे इंसान तक, एक इंसान से दूसरे इंसान तक या फिर एक स्थान से दूसरे स्थान तक, यहाँ पे आप स्थान भी लगा सकते हैं और यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इंसान भी लगा सकते हैं, ठीक ना, तक वायरस तेजी से फैलता था या फैलता है यह। इसलिए भारत में या भारत सरकार ने हिदायत दी कि आप लॉकडाउन के तहत आप घर में ही रहें, कहीं पर बेवजह घूमने घूमने या टहलने टहलने ना जाएं, बेवजह घूमने या फिर टहलने ना जाएं, ठीक है ना, या घूमने या टहलने। थोड़ी टाइपिंग में गलतियां हैं उसको मैं सुधार दे रहा हूं। आप बेवजह घर से बाहर ना घूमने जाएं, ना ही आप टहलने जाएं। तो यह लॉकडाउन का क्या था, दिशा निर्देश था, ठीक है ना। अब आप का पता यहाँ पे लॉकडाउन से लाभ, यानी कि लॉकडाउन लगा तो इससे क्या क्या लाभ हुए, कहीं ना कहीं हानि था तो कहीं ना कहीं लाभ था। आखिरकार आप आज लोग आप लोग आज अपने इस यूट्यूब चैनल SKM study के द्वारा पढ़ रहे हैं तो यह कहीं ना कहीं लॉकडाउन का ही सबसे बड़ा योगदान है, क्योंकि आप लोग को ऑनलाइन जुड़ने का सबसे बड़ा मौका मिला। सबसे पहला लॉकडाउन 21 दिनों का लगा था और यह एक ऐसा मौका था जिसके द्वारा हम अपने परिवार के साथ एक वक्त बिता पाए। और इसी में देखिए रामायण महाभारत जैसे एपिसोड भी चलाए गए और काफ़ी वो ट्रेंड भी किया। कहीं ना कहीं रेटिंग डीडी नेशनल की सबसे हाई थी उस समय, टीआरपी उसकी, ठीक है ना, क्योंकि सब लोग एक साथ इसको बैठे और उसको कहीं ना कहीं देखे और उनसे सीख मिली कि आखिरकार परिवार के साथ कैसे रहना चाहिए। यह सबसे बेहतरीन पल था जिसमें हम लोग एक साथ बैठकर मनोरंजन करते थे। वह चाहे यूट्यूब पर खाना बनाना सीख रहे हों या यूट्यूब पर यूट्यूब पर खेल या कुछ मशहूर वेब सीरीज देख रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे खेल भी हैं हम लोग यूट्यूब पर एंजॉय करते हैं देख के, जैसे पबजी का बहुत ज़्यादा ट्रेंड है, टिकटॉक था वो बैन हो गया, एमएक्स, बहुत सारे ऐसे ऐसे चीज़ थी जो कि आप लोग वहाँ पे वेब सीरीज या फिर कोई भी देख देखते थे, ठीक ना। हालांकि मैं किसी को यहाँ पे बोल नहीं रहा, लेकिन वहाँ से एक एंजॉय सब लोग करते हैं।
लोगों को लॉकडाउन के इन दिनों में अपने दिल में दबे शौक को पूरा करने का मौका मिला। जो दिल में दबा शौक था उसको मतलब पूरा किए। अब कहेंगे सर कैसे पूरा किया? जैसे कि आपको ये था कि हम गेम खेलें, तो अब तो लॉकडाउन लगा था, corona virus की महामारी फैली थी, तो आप लोगों ने गेम खेला, घर वाले ने भी नहीं मना किया, क्योंकि उस समय स्कूल कॉलेज अभी बंद थे और बंद भी हैं। तो कहीं ना कहीं आप शौक तो पूरा किए ना, कि जैसे कि आपका शौक था, आप कॉलेज जा रहे थे, समय नहीं मिल पा रहा था, आपको सॉन्ग सीखना था तो यूट्यूब पे सर्च करके आप सॉन्ग सीख लिए, हाँ नृत्य सीख लिए, वाद्य यंत्र बजाना सीख लिए, तो इत्यादि। कहीं ना कहीं ये लाभ ही तो थे, मौका मिला। आम आदमी से लेकर बड़े बड़े सेलिब्रिटीज ने भी इसका फायदा उठाया। किसी ने कोई किसी ने कोई वाद्य यंत्र बजाना सीख लिया तो किसी ने नृत्य सीख लिया, नृत्य मतलब नाचना, और अभ्यास करके दैनिक जीवन में अच्छा काम करने लगी। लॉकडाउन के कारण वातावरण बहुत साफ हो गया, क्योंकि जब लॉकडाउन हुआ हुई थी तो उसके पहले तमाम गाड़ियां रोड पर दौड़ रही थी, यानी जब लॉकडाउन नहीं हुई थी तो उसके पहले जो गाड़ियां थी वो कहाँ पे दौड़ रही थी, रोड पर दौड़ रही थी, जिसके कारण कार्बन जो डाइऑक्साइड, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है गाड़ियों से ना, वह वायुमंडल में घुल गए थे। जब लॉकडाउन हुआ तो गाड़ियां बंद हो गई, जिसके कारण वातावरण एकदम क्या हो गया, स्वच्छ हो गया। लॉकडाउन रहने के कारण corona virus की मरीजों में भारी गिरावट भी आई और संक्रमण फैलने का खतरा बहुत क्या हो गया, कम हो गया। अब आपका आता है प्यारे बच्चों लॉकडाउन से हानि, यानी लॉकडाउन से क्या क्या हानि थी। तो बड़े बड़े का कार्यालय, कल कल कारखाने को बंद करने के कारण मजदूर दर दर भटकने लगे, भूखमरी के कगार पर आ गए। जो मजदूर दैनिक मजदूरी पर जीवन यापन करते थे उनके घरों में चूल्हा जलना तक बंद हो गया और बस्ती में लोग भूखे सोने लगे, क्योंकि जाहिर सी बात है जो गरीब परिवार के लोग होते हैं वो अपना जो भरण पोषण करते हैं वो कहीं ना कहीं जाके मजदूरी ही करके करते हैं, और जब मजदूरी ही बंद हो गई तो वो अपना भरण पोषण कहाँ पर करें, कैसे करें। गरीब घरों पर लॉकडाउन का सबसे ज़्यादा असर पड़ा। बड़े बड़े कारखानों को बंद करने के कारण करने के कारण से उनको भारी हानि सहन करनी पड़ी। बाकी व्यवसायियों को भी काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा। लॉकडाउन से भारत को अनुमानित 100 अरब डॉलर तक का घाटा होने की भी आशंका यह लगभग एक दो गुनी हो गई, लगभग कि 200 अरब तक डॉलर आप कह सकते हैं। भारत में लॉकडाउन के कारण घर में रहने वाले लोग मानसिक समस्या से जूझ जूझने लगे। इससे छोटे बच्चे को काफ़ी समस्या हुई। वे बाहर खेलने कूदने में असमर्थ रहे, यानी जा नहीं पा रहे थे, इसलिए बहुत सारा दिमाग में डिप्रेशन आ गया, डिप्रेशन शिकार हो गए और कई लोग तो डिप्रेशन के भी शिकार हो गए। इन सबसे बचने के लिए एक उपाय यह है कि आप आप अपने आप को ज़्यादा से ज़्यादा काम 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 में मन लगाए रखें, यानी कि जो मन है आप अपने काम में लगाए रखें। अब वो कोई भी काम हो सकता है, आपका ऑनलाइन पढ़ना पढ़ाना या फिर अन्य कोई पैशन हो सकता है, आपका कोई कोई भी काम हो सकता है। तो डिप्रेशन से बचने के लिए आप जब काम करेंगे तो आपका मन शांत रहेगा, ठीक है ना, जिससे यह सब ख्याल मस्तिष्क में नहीं आते। बहुत सारे लोग ऐसे थे जो कि पैसों को लेकर डिप्रेशन शिकार हो गए, क्योंकि जाहिर सी बात है जब घर पे बैठे रहेंगे तो पैसा नहीं आएगा तो डिप्रेशन के शिकार होंगे ही ना। अब आता है उपसंहार। तो प्रधानमंत्री, भारत में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने कोरोना नहीं है यहाँ पे, कोरोना कोरोना थोड़ी प्रिंटिंग मिस्टेक हुई है, ठीक ना, लिखने में। कोरोना के प्रकोप को नियंत्रित करने के लिए 14 अप्रैल तक पूरी तरह से लॉकडाउन करने की घोषणा की थी, लेकिन उसके बाद लगभग सितंबर तक लॉकडाउन लगा रहा, फिर इसको पुनः खोल दिया गया, जिसके कारण सन 2021 अप्रैल में आप देखे होंगे सबसे भारी कोरोना की दूसरी रेंज सामने आई थी और बहुत सारे लोग भी इसके शिकार हो गए थे और मर भी गए। फिर इसके बाद लॉकडाउन को बढ़ा दिया गया और फिर corona virus के मरीज कम होने लगे और अब भी वीकेंड लॉकडाउन लगा हुआ है और बिना एग्जाम को ही बारहवीं का रिजल्ट भी दे दिया गया, ग्यारहवीं के भी रिजल्ट दे दिए गए, यानी कहीं ना कहीं शिक्षा पर भी यह बुरा असर पड़ा। जाहिर सी बात है बिना परीक्षा अगर बच्चे पास होंगे तो आप क्या समझते हैं क्या होगा उनकी हाल। तो ये भी कहीं ना कहीं इसके फायदे ही समझ लीजिए या फिर हानि समझ लीजिए, जो भी है। हमें सरकार के निर्देशों का पालन करना चाहिए ताकि शीघ्रता से कोरोना महामारी से मुक्ति मिल सके, तभी हम और हमारी सरकार सामान्य जीवन यापन व्यतीत कर सकते हैं। तो यह प्यारे बच्चों लॉकडाउन पर निबंध रहा। खुद थोड़ी सी यहाँ पे मिस्टेक थी प्रिंटिंग, तो उसको थोड़ी आप सही कर लीजिएगा। और इसका जो Pdf है मैं अपने Telegram channel SKM study पे सेंड कर दे रहा हूँ, तो वहाँ पे जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये Board Exam 2022 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद कर लीजिए। ऐसे वीडियो चाहिए तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें। ओके दोस्तों, thank you, जय हिंद।